Hello good evening friends, कैसे हो सभी? एजुकेशन पावर हब पर आप सभी का स्वागत है। तो आज हम यहाँ पर पॉलिटिक्स के 25 क्वेश्चन कवर करने वाले हैं, जो कि सभी एग्ज़ाम्स के लिए इम्पोर्टेंट है। चाहे आप कोई भी एग्ज़ाम दो, सभी एग्ज़ाम्स में ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं और बार बार आते हैं ये क्वेश्चंस। तो वीडियो को, क्लास को एक बार शेयर कर दीजिए सभी अपने फ्रेंड्स के साथ में, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा जो हैं जुड़ जाएं स्टूडेंट्स। क्लास को एक बार शेयर कर दीजिए। यहाँ पर रोज़ाना टेस्ट क्विज होती है। मॉर्निंग में आठ बजे ज्योति मैम की जनरल साइंस की क्लास होती है और मंडे से जो है इंग्लिश की क्लास भी स्टार्ट हो जाएगी इवनिंग में। मॉर्निंग में नौ बजे और इवनिंग में नौ बजे बी आर सर की क्लास होती है जीके की, बहुत ही शानदार वाली टेस्ट क्विज चलती है। और इवनिंग में साढ़े आठ बजे पॉलिटिक्स की क्लास होती है। तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। चैनल को अगर अभी तक किसी ने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो फ्रेंड्स शुरू करते हैं आज की test quiz. Question number first हमारा यहाँ पर है, हाल ही में किस राज्य का विशेष राज्य का दर्जा समाप्त कर दिया गया है? तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर कमेंट करके बताइए सभी। तो बिल्कुल करेक्ट आंसर हमारे यहाँ पर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी, यानी कि जम्मू कश्मीर का जो है विशेष राज्य का दर्जा समाप्त कर दिया गया है। जम्मू कश्मीर जो है अब केंद्र शासित प्रदेश बन गया है। Next question, question number two, भारतीय संविधान से अनुच्छेद पैंतीस ए के साथ कौन सा अनुच्छेद समाप्त कर दिया गया है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, आप सभी को पता होना चाहिए कि पैंतीस ए अनुच्छेद जो है उसको समाप्त कर दिया गया है और कौन सा अनुच्छेद है जो समाप्त कर दिया गया है? तो बिल्कुल आंसर बताइए इसका कौन सा करेक्ट हो जाएगा। तो बिल्कुल करेक्ट आंसर हमारे यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि अनुच्छेद 370 को और पैंतीस ए अनुच्छेद को समाप्त कर दिया गया है। Next question, question number three, अनुच्छेद 370 का कौन सा खंड अभी भी लागू रहेगा?
तो अनुच्छेद 370 में तीन खंड थे, दो हटा दिए गए हैं, तो कौन सा खंड अभी तक अभी भी लागू रहेगा? तो करेक्ट आंसर हमारे यहाँ पर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर, बिल्कुल करेक्ट आंसर हमारे यहाँ पर है ऑप्शन नंबर सी, यानी कि अनुच्छेद 370 ए खंड, अनुच्छेद 370 का जो है एक खंड जो है अभी भी लागू रहेगा। Next question, question number four, Jammu Kashmir में स्थायी निवासी कौन थे? कौन थे जो 1960 से पहले के रहने वाले थे वो, या फिर जो 1965 से पहले के थे वो, या फिर उन्नीस सौ चौपन से कौन से थे? करेक्ट आंसर हमारा यहाँ पर क्या हो जाएगा? तो बिल्कुल करेक्ट आंसर हमारे यहाँ पर है ऑप्शन नंबर सी, बिल्कुल करेक्ट आंसर, यानी कि उन्नीस सौ चौवन से पहले के जो लोग रहने वाले थे उनको वो जो है जम्मू कश्मीर के स्थायी निवासी थे, और उन्नीस सौ बाद के जो निवासी रहने वाले थे वो स्थायी निवासी नहीं थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फाइव, चौदह मई उन्नीस सौ चौवन अनुच्छेद पैंतीस ए को किसने लागू किया था? ये भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है बिल्कुल। तो आंसर बताइए सभी, कौन सा ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा? तो बिल्कुल करेक्ट आंसर हमारा यहाँ पर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए हमारा यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट आंसर, यानी कि doctor Rajendra Prasad. Next question, question number six, Jammu Kashmir को अब कितने भागों में बांटा गया है? पहले जो है जम्मू कश्मीर एक राज्य था, अब केंद्र शासित प्रदेश बन गया है, तो उसको कितने भागों में बांटा गया है? तो बिल्कुल करेक्ट आंसर हमारा यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि दो भागों में, जम्मू कश्मीर और Ladakh. Next question, question number seven, किस बिल के द्वारा जम्मू कश्मीर को दो केंद्र शासित प्रदेशों में बांटा गया? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा?
तो बिल्कुल ऑप्शन नंबर सी हमारे यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट है, यानी कि जम्मू कश्मीर पुनर्गठन विधेयक 2019। तो इसको जो है पहले राज्यसभा में पेश किया गया इस बिल को, फिर लोकसभा में, मतलब राज्यसभा और लोकसभा की अनुमति लेकर फिर राष्ट्रपति द्वारा जो है इसको पारित किया गया। तो याद रखेंगे आप सभी। Next question, question number eight, Jammu Kashmir विधानमंडल में क्या होगा? मतलब जम्मू कश्मीर विधानमंडल में अब क्या होगा? विधानसभा, विधान परिषद या विधानसभा विधान परिषद दोनों, या इनमें से कोई नहीं? तो आंसर बताइए कमेंट करके, कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर। तो बिल्कुल करेक्ट आंसर हमारे यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि विधानसभा। पहले जो है विधान परिषद भी थी, लेकिन अब विधानसभा है केवल, क्योंकि ये जो है अब राज्य नहीं है, अब क्या है ये केंद्र शासित प्रदेश है। तो याद रखेंगे आप सभी। Next question, question number nine, Jammu Kashmir केंद्र शासित प्रदेश में शासक कौन होंगे? तो बिल्कुल इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। जम्मू कश्मीर अब जो केंद्र शासित प्रदेश बन गया है तो उसमें शासन कौन होंगे, वहाँ पर शासन कौन करेगा, मुख्यमंत्री या राज्यपाल, उपराज्यपाल या राष्ट्रपति? तो इसका करेक्ट आंसर दीजिए, कौन सा यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो बिल्कुल करेक्ट आंसर हमारा यहाँ पर है ऑप्शन नंबर ए, यानी कि मुख्यमंत्री। जम्मू कश्मीर में अब जो है मुख्यमंत्री का शासन होगा, लेकिन आप याद रखेंगे कि लद्दाख में जो है केवल उपराज्यपाल होगा, याद रखेंगे आप सभी। Next question, question number ten, Ladakh केंद्र शासित प्रदेश में शासक कौन होगा? अभी बताया था आपको, तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? सभी आंसर बताइए कौन सा करेक्ट हो जाएगा यहाँ पर। तो बिल्कुल करेक्ट आंसर हमारा यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि उपराज्यपाल। लद्दाख केंद्र शासित प्रदेश जो है वहाँ पर शासक जो है वो केवल उपराज्यपाल ही होगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर इलेवन, जम्मू कश्मीर और लद्दाख दोनों कैसे प्रदेश बने हैं? तो बिल्कुल लड्डू सा सवाल है, सभी को पता है कि जम्मू कश्मीर और लद्दाख अब क्या बन गए हैं, राज्य या केंद्र शासित प्रदेश या दोनों ही बन गए या कुछ नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर, सभी कमेंट करके आंसर बताइए। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि केंद्र शासित प्रदेश बन गए हैं जम्मू कश्मीर और लद्दाख दोनों ही। पहले जो है भारत में सात केंद्र शासित शासित प्रदेश थे, लेकिन अब ये दोनों और बन गए, तो अभी जो है नौ केंद्र शासित प्रदेश हैं। तो याद रखेंगे आप सभी। Next question, question number twelve, Bharat में केंद्र शासित प्रदेशों की संख्या बढ़कर कितनी हो गई? तो अभी मैंने आपको बताया था, तो बिल्कुल लड्डू सा सवाल है ये। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर? तो बिल्कुल करेक्ट आंसर है हमारे यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी, यानी कि नौ। Next question, question number thirteen, Bharat में कुल राज्यों की संख्या कितनी हो गई है? पहले कितनी थी? ट्वेंटी नाइन, क्योंकि जम्मू कश्मीर जो है वो भी राज्य था, और अब कितनी हो गई है? भारत में कुल राज्यों की संख्या वर्तमान में कितनी है? तो बिल्कुल करेक्ट आंसर हमारा यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि अट्ठाईस। पहले कितनी थी? उनतीस, क्योंकि जम्मू जो जम्मू कश्मीर जो है वो अब केंद्र शासित प्रदेश बन चुका है, तो पहले जम्मू कश्मीर जो है वो राज्य था, तो याद रखेंगे आप सभी। Next question, question number fourteen, केंद्र शासित प्रदेश बनने के बाद जम्मू कश्मीर में जम्मू कश्मीर के विधानसभा का कार्यकाल कितने वर्षों का होगा? तो बिल्कुल ये भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। करेक्ट आंसर हम क्या हो जाएगा यहाँ पर? विधानसभा का कार्यकाल पूछा है तो कितने वर्षों का होगा? तो करेक्ट आंसर हमारा यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि पाँच वर्षों का। Next question, question number fifteen, Jammu Kashmir में अब कैसी नागरिकता होगी? और साथ ही साथ ये भी बताइए कि पहले कैसी नागरिकता थी।
तो करेक्ट आंसर हमारे यहाँ पर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बिल्कुल बी हमारे यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट आंसर, यानी कि एकल नागरिकता। पहले कैसी थी? दोहरी नागरिकता थी, लेकिन अभी क्या है? एकल नागरिकता है। तो याद रखेंगे आप सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 16, अनुच्छेद 370 को भारतीय संविधान के किस भाग में रखा गया था, जिसको अभी समाप्त कर दिया गया है, उसको कौन से भाग में रखा गया था? तो बिल्कुल इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है ये, आंसर बताइए। तो बिल्कुल करेक्ट आंसर हमारा यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि भाग 21 में अनुच्छेद 370 को रखा गया था। Next question, question number 17, Jammu Kashmir राज्य का गठन कब हुआ था? तो बिल्कुल करेक्ट आंसर हमारा यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि 26 अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतालीस को जम्मू कश्मीर राज्य का गठन हुआ था। Next question, question number 18, Jammu Kashmir का संविधान कब लागू हुआ था? तो ये भी बिल्कुल इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, तो आंसर बताइए सभी कमेंट करके, सबका आंसर आना चाहिए। जम्मू कश्मीर का संविधान कब लागू हुआ था? तो बिल्कुल करेक्ट आंसर हमारे यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, 26 जनवरी उन्नीस सौ सत्तावन। आप याद रखेंगे कि जम्मू कश्मीर का अपना अलग संविधान था और झंडा भी अपना अलग था। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 19।
क्यों ये अम्ब्रेला?
तो क्वेश्चन नंबर 19 हमारा है, भारत के वर्तमान में गृह मंत्री कौन है? तो बिल्कुल करेक्ट आंसर हमारे यहाँ पर क्या हो जाएगा? तो बिल्कुल करेक्ट आंसर हमारे यहाँ पर है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि अमित शाह जो है वो वर्तमान में गृह मंत्री हैं। और आप ये भी याद रखिएगा कि अमित शाह ने जो है वो राज्य और लोकसभा में जम्मू कश्मीर को, जम्मू कश्मीर के विधेयक को जम्मू कश्मीर विधेयक 2019 जो है उसको रखा था। तो आप याद रखेंगे अमित शाह ने राज्य और लोकसभा में जम्मू कश्मीर विधेयक 2019 पेश किया था। किसने? अमित शाह ने। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर, तो फ्रेंड्स यहाँ पर हमारे 19 क्वेश्चन कवर हो चुके हैं। तो अभी आपके साथ में अनुच्छेद 35 ए के बारे में बात करते हैं। अनुच्छेद 35 ए क्या था? तो ये क्या था? राज्य के स्थायी नागरिकों को विशेष पहचान थी। अनुच्छेद 35 ए के अंतर्गत राज्य में स्थायी नागरिक वह व्यक्ति था जो 14 मई उन्नीस सौ चौवन से पहले या उससे 10 वर्ष पहले से राज्य में रह रहा हो। यहाँ जम्मू कश्मीर की बात हो रही है, और उसने वहाँ की संपत्ति हासिल न की हो। तो ये एक विशेष उसके लिए था अनुच्छेद 35 ए। और यहाँ पर देखते हैं कि अनुच्छेद 370 क्या था। तो जम्मू कश्मीर राज्य को विशेष राज्य का दर्जा दिया गया था अनुच्छेद 370 के अंतर्गत, जो कि अब हटा दिया गया है। वर्तमान में जो है विशेष राज्य का दर्जा नहीं दिया गया है जम्मू कश्मीर को, क्योंकि ये ख़त्म हो चुका है। जम्मू कश्मीर जो है केंद्र शासित प्रदेश बन चुका है। दोहरी नागरिकता थी तो अब क्या हो गई? दोहरी नागरिकता नहीं है अब, याद रखेंगे आप सभी, अब एकल नागरिकता हो गई है। जम्मू कश्मीर का अपना अलग झंडा था लेकिन अब नहीं है, याद रखेंगे आप सभी। अल्पसंख्यकों को कोई भी आरक्षण नहीं था, तो ये जो है 370 के अंतर्गत था। और दूसरे राज्य के लोग दूसरे राज्य के लोग जम्मू कश्मीर में अपनी ज़मीन तथा प्रॉपर्टी नहीं खरीद सकते थे, लेकिन इसको भी अभी मतलब समाप्त कर दिया गया है। अब जो है दूसरे राज्य के लोग जम्मू कश्मीर में अपनी प्रॉपर्टी और ज़मीन खरीद सकते हैं। विधानसभा का कार्यकाल छः वर्ष का होता था, लेकिन अब पाँच वर्ष का हो गया है। जम्मू कश्मीर का अपना अलग संविधान था जो कि अब लागू नहीं होता। आरटीआई लागू नहीं थी। तो फ्रेंड्स आरटीआई क्या होता है? आरटीआई की फुल फॉर्म क्या होती है? राइट टू इंफॉर्मेशन। याद रखेंगे आप सभी, आरटीआई की फुल फॉर्म होती है राइट टू इंफॉर्मेशन, यानी कि नागरिकों को बोलने का और अभिव्यक्ति का अधिकार। तो वहाँ पर पहले ये लागू नहीं था, वर्तमान में इसको लागू कर दिया गया है। नेक्स्ट है, अनुच्छेद 356 और अनुच्छेद 360 लागू नहीं थे, जो कि वर्तमान में लागू कर दिए गए हैं। भारत के उच्चतम न्यायालय के आदेश जम्मू कश्मीर में मान्य नहीं थे, लेकिन अब जो है जम्मू कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश बन गया है तो वर्तमान में लागू होते हैं। संसद को जम्मू कश्मीर के बारे में रक्षा, विदेश मामले और संचार के विषय में कानून बनाने का अधिकार था, लेकिन अन्य किसी विषय से संबंधित कानून को लागू करवाने के लिए केंद्र राज्य सरकार की अनुमति चाहिए थी। तो ये सब अनुच्छेद 370 के अंतर्गत था। देखिए, जम्मू कश्मीर की कोई महिला अगर भारत के किसी अन्य राज्य के व्यक्ति से विवाह कर ले तो उस महिला की नागरिकता समाप्त हो जाएगी, ऐसा प्रावधान था। क्यों क्योंकि जम्मू कश्मीर की कोई भी लड़की इंडिया के किसी और स्टेट के लड़के से शादी नहीं कर सकती थी, क्योंकि उसकी नागरिकता समाप्त हो जाती थी। और इसके विपरीत देखिए, अगर वह कोई पाकिस्तानी लड़के से शादी करती, किसी भी पाकिस्तानी व्यक्ति से शादी करती, तो उसे भी जम्मू कश्मीर की नागरिकता मिल जाती। यानी कि अगर जम्मू कश्मीर की लड़की किसी पाकिस्तान के लड़के से शादी करती है तो उस पाकिस्तानी लड़के को भी भारत की नागरिकता मिल जाती। तो फ्रेंड्स, ये हमारे आज के क्वेश्चंस कंप्लीट हो चुके हैं और बताइएगा आपको कैसे लगे ये सभी क्वेश्चंस। वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल को अगर किसी ने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए और क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स शेयर किया करो। यहाँ पर बहुत ही शानदार वाली तैयारी हो रही है। रोज़ाना टेस्ट क्विज चलती है, मॉर्निंग इवनिंग। मॉर्निंग में नौ बजे सर की क्लास आती है, इवनिंग में नौ बजे भी सर की जीके की क्लास आती है। आठ बजे ज्योति मैम की जनरल साइंस की क्लास होती है और मंडे से जो है इंग्लिश की क्लास भी स्टार्ट हो जाएगी और इवनिंग में साढ़े आठ बजे पॉलिटिक्स की क्लास होती है। तो फ्रेंड्स, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, लाइक कीजिए। तो फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए नमस्कार।